Hello friends, welcome to my channel. मैं वंदना। आज मैं हिमाचल का ब्रेड का मीठा की रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। इसे बनाने में केवल 10 मिनट ही लगते हैं और ये बहुत टेस्टी बनती है। इसे चावल के साथ खाया जाता है या आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं एज ए स्वीट डिश। ये बहुत टेस्टी होती है। स्टार्ट करते हैं इसे कैसे बनाते हैं। मैंने ये ब्रेड पीसेस ले लिए हैं। ये मेरे पास ब्राउन ब्रेड है, आप चाहें वाइट भी ले सकते हैं। तो इन्हें हम चार cubes में काट लेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से हमने हर एक ब्रेड के चार चार टुकड़े कर लेंगे। सभी ब्रेड्स को हम कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से ये छोटे छोटे टुकड़ों में हमने कट कर ली है। अब refined oil मैंने लिया है, आप चाहें तो देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। जब तक मेरा घी गर्म होता है हम दूसरी तरफ चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैंने दो कटोरी पानी और इसमें मैंने दो इलायची डाली है। आप चाहें इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब एक कटोरी चीनी। इस चाशनी को हम गाढ़ा नहीं बनाएंगे, ये हल्की सी चिपचिपी बनाएंगे, मतलब बहुत एक तार चाशनी नहीं बनाएंगे। देखिए तेल गरम हो गया है। अब सभी ब्रेड के पीसेस को हम fry कर लेंगे। ये सभी हम high flame पर fry करेंगे, हम लो flame नहीं रखेंगे। अगर लो रखेंगे तो आपकी ब्रेड जो है वो सारा घी जो है वो आपका पी लेगी। और हम इसे high पे इसलिए करेंगे ताकि इसमें क्रंची सा टेस्ट आए। देखिए इस तरह से हम इसे उलट पलट करके दोनों तरफ से जो है अच्छे से fry कर लेंगे। बस इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि हमें ये high flame पर ही fry करने हैं। देखिए fry हो चुके हैं, अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। इसी तरह से मैं बाकी ब्रेड के पीसेस को भी fry कर लूँगी। आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और लाइक तो ज़रूर करें। लाइक करने से थोड़ी मोटिवेशन मिलती है, तो प्लीज़ ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। देखिए मैंने सभी पीसेस को fry कर लिया है। देखिए ये चाशनी बनके भी तैयार है। अभी बहुत गर्म है, इसे हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी तभी हम अपने सारे ब्रेड पीसेस जो है इसमें डालेंगे। अगर गर्म में डाल देंगे तो ये पूरा ब्रेड जो है वो घुल जाएगा। हमें थोड़ा सा क्रंची टेस्ट देना है तो ल्यूक वार्म में ही डालेंगे। देखिए इस तरह से सभी अपने ब्रेड पीसेस जो है हम चाशनी में ऐड कर देंगे। देखिए अब हम थोड़ा सा इनको हम उलट पलट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं इनको हिलाना है, अगर ज़्यादा हिलाएंगे तो ये टूट जाएंगे और बहुत सॉफ्ट भी हो जाएंगे। बस ये है कि इनमें थोड़ा ये चाशनी का टेस्ट आ जाए। देखिए इस तरह से। अब हम इस मीठे को काजू, बादाम, kismish और नारियल के साथ जो है वो डेकोरेट कर लेंगे। ये मीठा जो है बहुत टेस्टी बनता है, आप बना के ज़रूर एक बार टेस्ट करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमेशा मुस्कुराते रहें।